करोना के टेस्ट के लिए मलीजों को यहां बहां नहीं भटकना पड़ेगा और हमिरपर में अगले सप्ता से करोना टेस्ट के सुभिदा मिल सकेगी हमिरपर मेडिकल कॉलिज में नादोन के विधायक एवं पूर्ब कॉंग्रेस परडेशा ध्यक्ष सुभिंदर सिंग सुखु की विधायक निधी से करोना टेस्ट मशीन स्थापट की गई है मशीन के निरिक्षन के लिए सुकविंदर सिंग सुखु हमीर पर पहुंचे और लैब में स्थापित मशीन का निरिक्षन कर पूरी जानकारी हासिल की सुखु ने खुशी जिताई की अगले सप्ता से करोना टेस्ट हो सकेंगे और इसके साथ ही खांसी बुखार के भी टेस्ट हो सकेंगे सुखु विंदर सिंग सुखु ने कहा के करोना मशीन के स्थापित होने से अब लोगों को सबिदा मिलेगी उन्होंने Medical College के स्टाफ का धन्यबाद जताय कि जल्दी से जल्दी करोना टेस्टिंग मशीन को स्थापित किया है और अब एक सब्दा के बाद टेस्ट शुरू होंगे देखिए मुझे बड़ी खुशी है कि अगले सब्दा से करोना के टेस्ट इस रादा किशन Medical College में शुरू हो जाएंगे ट्राइल रन चल रहा है और इससे ज़्यादा खुशी इस बात की है कि इसमें सिर्फ करोना के टेस्ट नहीं होंगे इन्फ्लुइंजा के टेस्ट है कोविट के टेस्ट है और जो मौसम के विदलाव के साथ बमारियां होती है उनके टेस्ट भी होंगे और सही तरीके से हमारे लोगों का डागनोज होगा और उनका इलाज हो सकेगा कि इस परकार की परक्रिया तो 6-6 महिने तक लटकी रहती है लेकिन इस परक्रिया में इन्होंने बहुत जल्दी खास कर प्रिंसिपल साफ का अनिल चुहन जी का और इनके स्टाफ का कि इन्होंने जल्दी से जल्दी प्रक्रिया को शुरू किया गया और थोड़ी सी राजनितिक अच्चन आई पैसे के मामले में उसको हमने दूर किया और इनको पास जैसे पैसा पहुंचा इन्होंने एक मह भीने के वितर ये मशीन भी ला दी और एक हफ़ते के विंदर टेस्ट की शुरू कर दी जाएंगे वहीं भाश्पा के निताओं द्वरा सुखो के करोना टेस्ट मसीन पर दिये गए पैसों पर पूर्प में की गई टिपणियों पर पलटवार करते हुए सुखो ने कहा कि इस मशीन की आवशक्ता आम आदमी को थी और इसकी आवशक्ता सभी लोगों को है उन्होंने कहा कि करोना से केबल भाशपा ही नहीं लड़ रही बलकि सभी लोग इससे लड़ रहे हैं उन्होंने कहा कि परदीश और जिला में लोगों ने अनुशासन का परदर्शन किया है जो और भी ध्यान दे और उन्हें कहा कि अगर नए उपकरणों के लिए आगे भी कुछ करना पड़े तो कॉंग्रेस पीछे नहीं हटेगी मेलने की सुभिदा मिलती है और यह परकार की राजनीत ही करना कि हमीरपूर से मैंने तो चनाब नहीं लड़ना है अगर मैने हमीरपूर से चनाब लड़ना होता TH tut मैं म छीज़ की बात नहीं करता पर इस हमारी के लिए सब लोगों को यह चीज की जरुरुत थी और जरुरुत के कारण इस जरुरुत के कारण हमने ये चीज यहां दी क्योंकि medical college जो है वह मेरे मेरी समझ में आया कि मुझे एक ऐसी मशीन देनी चाहिए ताकि हमारे लोगों को यह पता लग सके इसमें से किसको टक ठक टक करके चलता है अब वो सरकार में हैं और जायराम जी विसरकार में यहां यहां अब फोडी की ऑल्टासॉंट की सुविधा होनी चाहिए city इसकैल लेटस्ट होना चाहिए वो तो अभी तक होस्पिटल में दे नी सके हम कोशिश करेंगे कि उसमें भी हम इनको सुविदा उपलवद करबाए चाहे विदान सभा के मंच पर बात उठानी पड़े या किसी के थुरू सियासार के थुरू कोई फैंट दलाने की जूरत होगी उसके लिए हम जंगर्श करेंगे क्योंकि ये मुझसे संबंदित नहीं है आप लोगों से भी संबंदित है आम जंता से भी संबंदित है ठाकुर कॉल जिंग के दोरा पाड़े को दो फार्ड करने के मुद्दे पर सुखने बात को टालते होए कहा कि ये समय इस बात का जवाब देने का नहीं है आपको पूरा जवाब देंगे